नमस्कार दोस्तों, क्यों यंग जनरेशन पोर्न एडिक्ट है? आखिर क्यों 70 परसेंट युवा 18 साल की उम्र से पहले ही पोर्न देख चुके हैं? आखिर क्या है इसके पीछे की पूरी सच्चाई, चलिए जानते हैं। तो शुरू से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक बेहद ही महत्वपूर्ण और संवेदनशील विषय पर बात करेंगे, न्यू जनरेशन पोर्न एडिक्ट। यह विषय हमारे समाज में चर्चा का विषय बना हुआ है और इसके पीछे कई गंभीर कारण हैं। हम जानेंगे कि कैसे पोर्नोग्राफी ने नई पीढ़ी को प्रभावित किया है और इससे निपटने के उपाय क्या हैं। सबसे पहले जानेंगे कि पोर्नोग्राफी क्या है। पोर्नोग्राफी वह सामग्री है जो यौन उत्तेजना के लिए तैयार की जाती है। पहले ये मुख्य रूप से पत्रिकाओं और सीडी के माध्यम से उपलब्ध थी, लेकिन अब इंटरनेट ने इसे हर किसी के लिए आसानी से सुलभ बना दिया है। आजकल लगभग हर युवा के पास स्मार्टफोन है। इनसे पोर्नोग्राफी की पहुंच बहुत आसान हो गई है। शोध बताते हैं कि लगभग 70 परसेंट युवा 18 साल की उम्र से पहले पोर्न देख चुके हैं। पोर्नोग्राफी वास्तविक जीवन से बहुत अलग होती है। यह युवा लोगों में गलत धारणाएं पैदा करती है। वे सोचते हैं कि वास्तविकता वैसी होनी चाहिए जैसे कि पोर्न में दिखाई जाती है, लेकिन पोर्नोग्राफी का लगातार सेवन युवाओं में अवसाद और चिंता, सामाजिक अलगाव को बढ़ा सकता है। यह एक चक्रव्यूह की तरह है जहां वे अकेलेपन का सामना करते हैं और इसके लिए पोर्न की ओर मुड़ते हैं। आखिर पोर्नोग्राफी की लत के क्या कारण है, चलिए जानते हैं। नंबर एक, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया पर पोर्नोग्राफी का सामान्य मान लिया गया है। दोस्त, सहपाठी और ऑनलाइन ग्रुप इस पर चर्चा करते हैं, जिससे युवा इसे देखने के लिए प्रेरित होते हैं। कई युवा पोर्नोग्राफी का सहारा लेते हैं जब उन्हें मानसिक या भावनात्मक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। यह उन्हें अस्थायी खुशी देता है, लेकिन दीर्घकालिक में समस्या बढ़ाता है। आखिर हम इस लत को कैसे छोड़ सकते हैं? नंबर एक, स्कूलों और परिवारों में इस विषय पर खुलकर चर्चा करनी चाहिए। बच्चों को यह सिखाना चाहिए कि पोर्नोग्राफी क्या है और इसके प्रभाव क्या हो सकते हैं। परिवार का समर्थन महत्वपूर्ण है। यदि माता पिता बच्चों से खुलकर बात करें तो बच्चे अपनी समस्या साझा कर सकते हैं। अगर कोई युवा पोर्नोग्राफी की लत से ग्रसित है तो उसे मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ की मदद लेनी चाहिए। थेरेपी और काउंसलिंग से यह समस्या हल की जा सकती है। दोस्तों, नई पीढ़ी के पोर्न एडिक्ट की समस्या गंभीर है और इसे हल करने के लिए हमें मिलकर काम करना होगा। जागरूकता, शिक्षा और समर्थन के साथ हम इस दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। आज के video में बस इतना ही। यदि आपको यह video पसंद आया हो तो कृपया लाइक और शेयर करें और अपने विचार कमेंट में बताएं।